कारगिल यूद के हीरो कैप्टन विक्रम बत्रा की लाइफ पर बेस्ट फिल्म शेर शाह रिलीज होने के साथ ही फैंस को बहत पसंद आ रही है जिसमें से धार्त मलोत्रा और कियारा आडवानी ने लीड रोल निभाया है फिल्म दर्शाती है कि कैसे कैप्टन ने अपनी आखरी सास तक 0.4875 हसिल करने के लिए संघर्श किया इस फिल्म में कारगल यूद के साथ साथ कैप्टन विक्रम बत्रा की प्रेम कहानी को भी दिखाया गया है फिल्म की तरह ही बत्रा और डिम्पल शीमा रियल लाइफ में एक दूसरे को बहत चाहते थे वो दोनों अपने कॉलेज की दिनों में चंडीगड के पंजाब यूनिवरसिटी में मिले थे हाला कि डिम्पल के परिवार को उनका रश्ता मन्जूर नहीं था लेकिन इसके बावजूद दोनों को प्यार हो गया और उन्होंने एक दूसरे के साथ रहने का वादा किया एक बार का वाक्या है कि मंसा देवी मंदिर में परिक्रमा करते हुए बत्रा ने डिम्पल का डुपट्टा पकड रखा था और कैप्टन ने डिम्पल के माथे पर सिंदूर भी लगाया था उनके अनुसार ये उनकी शादी थी बतादिक कारगिल यूद समाप्त होने के बाद दोनों ही शादी करने का इंतजार कर रहे थे लेकिन कैप्टन विक्रम बत्रा ने 1999 में राष्ट के लिए लड़ते हुए अपने प्राण त्याग दिये इसके बाद डिम्पल चीमा ने कभी किसी से शादी नहीं की और विक्रम बत्रा की विद्वा रहने का फैसला लिया साल 2017 में एक इंटर्व्यू में दिम्पल ने कहा था पिछले 17 सालों में एक भी दिन ऐसा नहीं हुआ जब मैंने खुद को उनसे अलग महसूस किया हो ऐसा लगता है जैसे वो किसी पोस्टिंग पर दूर है जब लोग विक्रम की उपलब्दियों के बारे में बात करते हैं तो मुझे बहुत गर्व होता है लेकिन इसके साथ ही मेरे दिल के एक कोने में कुछ अफसोस भी है कि उन्हें यहां होना चाहिए था अपनी वीरतापूर्ण कहानियों को सुनना चाहिए था कि आप कैसे आज के युवाओं के लिए एक प्रेणना है मैं अपने दिल में जानती हूँ कि हम फिर से मिलने जा रहे हैं बस समय की बात है फिल्म में डिमपल का किरदार निभाने वाली कियारा आडवानी ने शेर शाह की शूटिंग शुरू करने से पहले उनसे मुलाकात की थी कियारा ने कहा कि डिमपल उनके लिए प्रेणना है मेरे दिल में उनके लिए एक खास थान रहेगा आपको बता दें कि डिमपल एक स्कूल सिक्षिका है और आज तक वो गर्व से कहती हैं कि वह कैप्टन विक्रम बतरा से प्यार करती है वाकई में विक्रम बतरा के साथ-साथ दिमपल चीमा भी आज की पेड़ी के लिए एक प्रेणना एक मिसाल है जनतंत्र टीवी कारगिल योद में शहीद हुए कैप्टन विक्रम बत्रा को सलाम करता है जनतंत्र टीवी के लिए सुधांशु चोड़ा स्यक्रिपू